नमस्कार दोस्तो राजेंदर केटिविटी चैनल में आप सभी का स्वागत है दोस्तो आज की वीडियो है टीडियस रिफन से लेटिड दोस्तो आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी से बजारिश करता हूँ की प्लीज मेरे चैनल को ज़ाद से ज़ाद सब्सक्राइब करे और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो उसे लाइक और सेर करना मत भूलिए दोस्तो आज की वीडियो देखने के बाद आप बिना किसी की मदद से अपना टैक्स रिफॉंड का स्टेटस सिंपली अपने पैन नमबर से जान सकते हो दोस्तो आपको अपना टैक्स रिफॉंड स्टेटस जानने के लिए सबसे पहले गूगल में जाना होगा और गूगल के नीचे जो टैब है उसमें आपको TDS refund लिखना है यानि की जो गूगल के नीचे टैब है उसमें आपको TDS refund लिखना है और उसके उपर आपको एंटर मारना है जैसे ही आप उसके उपर एंटर मारोगे तो आपके सामने Online Refund Status Tax Information Network NSDL लिखके आएगा उसके उपर आपको क्लिक करना है जैसे ही आप उसके उपर क्लिक करोगे आपके सामने कुछ इस तरह की बिंडो आ जाएगी सबसे पहले उस बिंडो पे लिखा होगा Tax Information Network of Income Tax Department यानि कि यह जो साइट आपके सामने खुलके आई है वो Income Tax Department से लेटिड है और आपको अपना TDS Refund जानने के लिए आपको अपना PAN नंबर यहाँ पर एंटर करना होगा उसके बाद आपको जो यह आप यहाँ पर देख रहे हो Assessment Year यानि कि जिस Assessment Year में आपने Income Tax बराए तो उस Year को आपको क्लिक किया चूज करना होगा और उसके बाद आपको यह बोल रहा है कि Enter Tax as a Above Image यानि कि जो Capture आपको Enter करना है वो इस Image का होना चाहिए यानि कि जो इस Image में है उसको आपको इधर लिखना है E5 जैसे ही आप इस Capture को इधर Enter कर दोगे आपको Simply Submit करना है Submit करने के बाद आपका Tax Refund का Status आपके सामने आ जाएगा सबसे पहले आपके सामने आपका Pen Number होगा Pen Number के बाद आपका Assessment Year होगा जिस Assessment Year में आपने Income Tax Return भरा है और उसके बाद आप Simply Status पे जाएए Status में जानने के बाद आपको Totally Clear हो जाएगा कि आपका Tedious Refund हुआ है या नहीं हुआ है As per this Bank Card Status Refund is Already Credit to Your Bank Please Contact Your Bank यानि कि इस Status से यह Clear हो गया है कि आपका जो Refund है वो Income Tax Department की तरफ से Clear कर दिया गया है और आपके Account में Divorget करा दिया गया है यानि कि आप बड़े असानी से इस वीडियो को देखने के बाद अपना Tedious Refund का Status जान सकते हो और हाँ दोस्तो वीडियो के अंत में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं इस साइट का लिंक बना के देदूँगा उस लिंक पे Simply Click करके आप इस साइट में अपने Pen Card की मदर से बड़े ही असानी से किसी भी Year का Tax Deduction और Tax Refund का Status जान सकते हो दोस्तो अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगे तो उसे Like और Share करना मत भूलिए धन्यवाद